जय हिंद। का हालचाल है हो छुआ लोगिन? बाबू विकल्प बहुत मिलेंगे मार्ग भटकाने के लिए, विकल्प बहुत मिलेंगे मार्ग भटकाने के लिए, लेकिन संकल्प एक ही है मंजिल तक जाने के लिए। बाबू JHARKHAND_GK के अंतर्गत आज हम आपको ऐसे टॉपिक के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपके सीधे एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगी और आपके लिए काफी महत्वपूर्ण हो जाता है कि ऐसे ही टॉपिक आपको पढ़ने हैं जो सीधे आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। दुनिया का ज्ञाता आपको बाद में बनना है। आपके लिए महत्वपूर्ण अभी ये हो जाता है कि JSSC CGL में आपको एक सीट प्राप्त करना है और वो सीट प्राप्त करने के लिए जो जो टॉपिक आपको पढ़ने होंगे वो टॉपिक आपको पढ़ना है। आज हम इसी क्रम में आपको पढ़ाने जा रहे हैं झारखंड का वर्तमान मंत्रिपरिषद। इसके पहले कॉन्सेप्ट वाला वीडियो हम आपको दिए थे नदी से संबंधित, आपने काफी प्यार दिया और उस चीज को आपने समझा है। हम अगर कॉन्सेप्ट वाली कोई चीजें आपको बता रहे हैं इसका मतलब ये हुआ कि आपके दिमाग में हम छाप करके जाएंगे। ये कोई नाम है बाबू, ये तो आपको याद ही रखने होंगे। मंत्री परिषद के अंतर्गत कितने सदस्य हैं बाबू? संविधान ये कहता है कि आपके विधानसभा में जितने भी सदस्य हैं उसका 15% सदस्य जो होंगे वो मंत्री सदस्य पे कार्यरत होंगे। ऐसा नहीं है कि आप अपने क्षेत्र से भी तो विधानसभा सदस्य को भेजे होंगे, आपका भी तो कोई विधानसभा क्षेत्र होगा, वहां से भी आपने कोई सदस्य को चुन करके भेजा होगा, चाहे वो जेएमएम से संबंध रखता हो, बीजेपी से संबंध रखता हो, कांग्रेस से संबंध रखता हो, कोई भी पार्टी से संबंध रखता हो, आपने उसे चुना और विधानसभा में भेजने का काम किया। लेकिन जो आपने विधानसभा में भेजने का काम किया, जरूरी है कि वो मंत्री बन जाएगा? नहीं। मंत्री बनना है, किसको बनवाना है, ये पूरी की पूरी शक्ति जो समझिए कि मुख्यमंत्री के हाथों में होती है। मुख्यमंत्री कहती है, राज्यपाल उन्हें शपथ दिलाती है। मुख्यमंत्री अगर आप भी आपको चाहेगी मुख्यमंत्री तो आप भी मंत्री बन सकते हैं, लेकिन छह महीना के अंतर्गत किसी भी क्षेत्र, किसी भी विधानसभा क्षेत्र से आपको विधायक का सदस्यता प्राप्त करना होगा। ये चीजें आपको बाद में हम डिटेल बताएंगे। आपको यहां ये इंपॉर्टेंट है कि जितने भी सदस्य हैं विधानसभा में, जितने भी सदस्य होते हैं उसका 15% सदस्य को मंत्री पद के लिए दिया जाता है। मान लिया जाए हमारे झारखंड में सदस्यों, विधानसभा सदस्यों की संख्या कम है, अगर यूपी में बात किया जाए तो यूपी का जितना है उसका 15% सदस्यों का मंत्री पद दिया जाएगा। ये आप समझिए, वो चीजें हम आपको जब कॉन्सेप्ट वाली चीजों बताएंगे उस समय तो आपको हम बताएंगे। देखिए बाबू, श्री हेमंत सोरेन जी, आपको मंत्रिपरिषद के बारे में बताने के साथ साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि प्रथम कौन है। प्रथम कहने का मतलब यह हुआ कि राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन बने, राज्य के प्रथम महिला राज्यपाल कौन बने, मुख्यमंत्री कौन बने, या आपके मुख्य सचिव कौन बने। ये प्रथम यहां से प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं और हम आपको पहले भी इस चीज को बताएं कि अभी इंपॉर्टेंट आपके लिए वो है जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। हेमंत सोरेन जी बाबू कौन कौन ऐसे विभाग को संभाल रहे हैं? स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को संभाल रहे हैं, ये हम आपको लेटेस्ट अपडेट दे रहे हैं। जगन्नाथ महतो जी का जब से निधन हो गया है उसके बाद उन्हीं के अंडर था आपका स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग। ये अब अपने जैसे मान लिया जाए कोई विभाग अगर ना किसी को ना दिया जाए तो वो मुख्यमंत्री के ही पास रहता है। तो ये विभाग अभी तक किसी को दिया नहीं गया है, मतलब समझिए कि मुख्यमंत्री अपने पास इस विभाग को रखे हैं। श्री, श्री हेमंत सोरेन जी स्कूली शिक्षा विभाग एवं साक्षरता विभाग को ये रखे हुए हैं। कार्मिक, प्रशासनिक तथा राजभाषा विभाग श्री हेमंत सोरेन जी के अंतर्गत आता है। कोई भी राज्य का मुख्यमंत्री हो उनके पास एक से अधिक विभागें होती है, है ना। सभी मंत्रियों का मुख्य कहने, मुख्य कहलाने वाला ही तो मुख्यमंत्री कहलाता है। अरे सभी मंत्री को तो एक दो विभाग संभालने के लिए दे दिए जाते हैं, लेकिन एक दो विभाग से भी अधिक विभाग संभालने वाले ही मुख्यमंत्री होते हैं। मंत्रिमंडल, लेकिन यह जरूरी नहीं है कि एक से अधिक विभाग संभालेंगे तो वह मुख्यमंत्री कहलाएंगे। अरे मुख्यमंत्री का अपना तो समझिए कि पार्टी होती है, और पार्टी भी ना हो तो अधिक बहुमत मिलने के बाद जिसे चुना जाता है वही मुख्यमंत्री होती है, और बहुमत अधिक होनी चाहिए। ये सारी कॉन्सेप्ट हम आपको बाद में बताएंगे। मंत्री मंडल सचिवालय या समन्वय विभाग जो है वो श्री हेमंत सोरेन के जी के पास है। गृह कारा सहित विभाग जो है और मंत्रिमंडल निगरानी विभाग और जो अन्य विभाग है, अन्य विभाग में वही बात बताएं कि जो विभाग के लिए मंत्री नहीं है, हम आपको बताएं कि विभाग बहुत हो सकते हैं, बहुत विभाग हैं, लेकिन मंत्रियों की संख्या कुल सदस्य, कुल विधानसभा सदस्यों की संख्या का 15% से भी अधिक नहीं होना चाहिए। अब विभाग अगर ज्यादा हो गया तो वो विभाग कौन रखेगा? तो मुख्यमंत्री रखेगा। चीजों को समझ पा रहे हैं ना। तो वो अन्य विभाग जो आते हैं ना, अलग विभाग, वो श्री हेमंत सोरेन अर्थात राज्य के मुख्यमंत्री के पास रहता है। श्री आलमगीर आलम संसदीय कार्य विभाग, ग्रामीण विभाग, विकास विभाग को ये देखते हैं या संभालते हैं। रामेश्वर उरांव योजना सह वित्त विभाग, वाणिज्य विभाग, खाद्य सार्वजनिक विभाग, वितरण विभाग है इनका। श्री मिथिलेश कुमार ठाकुर पेयजल एवं स्वच्छता विभाग को ये संभाल रहे हैं। ये इधर हम विभाग लिखे हुए हैं, इधर हम नाम लिखे हुए हैं। श्री बादल पत्रलेख जो जी हैं वो कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग को संभालते हैं। श्री बन्ना गुप्ता स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग, आपदा प्रबंधन विभाग, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग जो है वो बेबी महतो का है। देखिए श्री बन्ना गुप्ता का ये विभाग है स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग, आपदा प्रबंधन विभाग, ये है श्री बन्ना गुप्ता जी का। बेबी महतो जगन्नाथ महतो जी की पत्नी है बेबी महतो, इन्हें उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग का विभाग संभालने के लिए दिया गया है। जब इनके पति जगन्नाथ महतो थे उस समय वो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के साथ साथ उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग को संभालते थे, लेकिन बेबी महतो कम पढ़ी लिखी होने के कारण इन्हें शिक्षा का विभाग ना दिया गया, सिर्फ इन्हें उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग दिया गया। श्री हफीजुल अंसारी जो हैं वो अल्पसंख्यक कल्याण विभाग, पर्यटन, कला एवं संस्कृति, संस्कृति, खेलकूद, युवा कार्य और निबंधन विभाग को संभालते हैं। चंपई सोरेन, देखिए टोटल मंत्री परिषद के अंतर्गत आपके 11 मंत्री हैं। चंपई सोरेन योजना सह वित्त विभाग, वाणिज्य कर विभाग, खाद्य सार्वजनिक वितरण, उपभोक्ता मामले विभाग को संभालते हैं चंपई सोरेन। और सत्यानंद भोक्ता श्रम विभाग एवं प्रशिक्षण विभाग को संभालने वाले हैं सत्यानंद भोक्ता। देखिए अब यह प्रथम कौन है, इससे पहले हम आपको यह भी बता देते हैं बाबू कि THE UNIQUE CLASSES की ऑफिशियल ऐप पे अभी JHARKHAND_GK का ऑफर रक्षाबंधन के अवसर पे चलाया जा रहा है, जहां चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको वीडियो दिए जाएंगे, आपके कंप्लीट वीडियो डिटेल कम माने कॉन्सेप्ट के साथ, वही जो एग्जाम में पूछा जाएगा। मतलब कंप्लीट तो देने के साथ साथ लास्ट में आपको ये भी बताया जाएगा कि बाबू आपको पढ़ना क्या है, ऐसे है, आपके एग्जाम में प्रश्न कहाँ से पूछेगा, आपको नोट्स पीडीएफ तो दिया ही जा रहा है डिटेल में हो बाबू, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको दिया जाएगा सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये में। इंटरेस्टेड होंगे तो nine seven seven one zero eight zero three zero two पे कॉल करेंगे, जहां आपको चार सौ निन्यानवे रुपये में कंप्लीट JHARKHAND_GK करवाया जा रहा है। वीडियो दिए जाएंगे, कंप्लीट नोट्स दिए जाएंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में THE UNIQUE CLASSES की ऑफिशियल ऐप का लिंक दिया जा रहा है, ना भी बात करेंगे वहां अपना नंबर डाल करके एकदम तगड़ा ऐप बनाया गया है, खाली नंबर डालिए ओटीपी आएगा, वहां से आप कोर्स को परचेज कीजिए और पढ़ना स्टार्ट कीजिए। देखिए अब प्रथम की बात करें, ये रक्षाबंधन तक ऑफर जो है ना पांच तारीख तक रहेगा, आज से स्टार्ट हो रहा है और ये पांच तारीख तक रहेगा ऑफर, पांच सितंबर तक रहेगा ये ऑफर, है ना। प्रथम राज्यपाल की बात करें तो प्रभात कुमार हमारे राज्य के प्रथम राज्यपाल के रूप में प्रभात कुमार थे। प्रथम महिला राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू जो अभी वर्तमान देश के राष्ट्रपति हैं। प्रथम मुख्यमंत्री की बात करें तो बाबूलाल मरांडी जो अभी विपक्ष के, विपक्ष के नेता हैं। और प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री मधु कोड़ा जो झारखंड को लूट करके चली गई। प्रथम गैर आदिवासी मुख्यमंत्री रघुवर दास जो अभी किसी काम के नहीं हैं, मतलब समझिए कि ये हमारे राज्य के इसके पहले वाले मुख्यमंत्री यही रहा करते थे जिनका संबंध बीजेपी से था।
प्रथम मुख्य मुख्य न्यायाधीश विनोद कुमार गुप्ता। मुख्य न्यायाधीश की बात करें, प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो विनोद कुमार गुप्ता, और महिला की बात करें प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश की तो ज्ञान सुधा मिश्रा आप लिख लेंगे, ज्ञान सुधा मिश्रा। प्रथम मुख्य सचिव विजय शंकर दुबे, प्रथम पुलिस महानिदेशक शिवाजी महाकेरे, विधानसभा के प्रथम विपक्ष के नेता स्टीफन मरांडी, प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री जोबा मांझी, JPSC के प्रथम अध्यक्ष फतिंग चंद्र हेम्ब्रम और प्रथम परमवीर चक्र प्राप्तकर्ता एल्बर्ट एक्का। ये आपको प्रथम, इसके बाद जो आपका हम वीडियो यूट्यूब पे ही देंगे वो चुनाव से संबंधित 2019 में जो विधानसभा का चुनाव हुआ उसमें आपको ये महत्वपूर्ण है, अगर आपको कहीं ये चीजें मिले तो आप जरूर पढ़ लीजिएगा कि सबसे अधिक मत से विजय प्राप्त करने वाले कौन ऐसे नेता थे, उनका संबंध कौन से पार्टी से था, कौन से विधानसभा क्षेत्र से वो संबंध रखते थे, उनका नाम क्या है, सबसे कम कोई किन्होंने कभी सबसे कम वोट से विजय प्राप्त करने वाले नेता कौन थे, उसका संबंध किस पार्टी से था, कहां कौन से विधानसभा क्षेत्र से उनका संबंध था। ये सारी चीजें अगर मान लिया जाए आपको ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बाबू रघुवर दास जो हमारे राज्य के पह, इसके पहले वाले मुख्यमंत्री थे उन्हें कौन पराजित किया और उनका संबंध कौन ऐसे विधानसभा क्षेत्र से था, और जो पराजित किए उनका चुनाव चिन्ह क्या था, कितने मतों से वो हमारे पहले वाले मुख्यमंत्री रघुवर दास को हराने का काम किए। ये सारी चीजें आपको काफी इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीजें आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। बाबू हम आपको एक बार फिर से यही बातें कहना चाहेंगे कि 400 आपको लग रहा होगा कि व्हाइट बोर्ड पे ही सारी क्लास होगी क्या, नहीं, आपको जो पढ़ाया गया है, पढ़ाया ज्योग्राफी और हिस्ट्री वहां सॉरी ज्योग्राफी और पॉलिटी खत्म कर दी गई है JHARKHAND_GK के अंतर्गत। आप वहां इनरोल होइए, नोट्स भी आपको दे दिया गया, उतना आप पढ़िए। हिस्ट्री और जो अन्य चीजें हैं वो आपको बहुत जल्द कवर करवा दिए जाएंगे। डिजिटल तरीके से वहां भी पढ़ाया गया, व्हाइट बोर्ड पे नहीं पढ़ाया गया, डिजिटल तरीके से पढ़ाया गया है। तो चार सौ निन्यानवे रुपये का जो ऑफर वाला है इसका लाभ आप जरूर उठाएंगे। और दिए गए नंबर पर अगर कोई संकोच होती है तो कॉल कर लेंगे, अन्यथा कोई संकोच ना होती है। यही बात अगर आप कॉल पे भी हमें करेंगे तो यही बात बताएंगे बाबू वीडियो मिलेगा, नोट्स मिलेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में THE UNIQUE CLASSES के ऑफिशियल ऐप का लिंक है, वहां से उस लिंक को लिंक के माध्यम से आपको इंस्टॉल कर लेंगे और रजिस्टर करेंगे, वहां परचेज कर लेंगे। तो यही थी बाबू, इसके पहले का जो बाद का जो वीडियो आएगा वो आएगा चुनाव से संबंधित। वैसे ही टॉपिक आपको पढ़ने हैं जो आपके एग्जाम को क्वालिफाई करवा दे, आपके एग्जाम को क्रैक करवा दे। तो ठीक है हो छुआ लोगी बाबू, मिलो ही बाद में हो कोनो दोसर वीडियो में, तब तक रखी है अपन ध्यान। जय हिंद।